Do you belong to non creamy layer का क्या मतलब होता है, ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Do you belong to non creamy layer का मतलब होता है कि क्या आप नॉन क्रीमी लेयर से हैं। नॉन क्रीमी लेयर का मतलब होता है कि जो भी लोग ओबीसी कैटेगरी में आते हैं और जिनके माता-पिता या फैमिली की इनकम जो है वो आठ लाख से कम होती है, तो उन लोगों को नॉन क्रीमी लेयर में माना जाता है। और इसके लिए हो सकता है कि आपको इसका सर्टिफिकेट बनवाना पड़ता हो या संबंधित डॉक्यूमेंट आपको देने पड़ते हों। तो अगर आपके पास इस चीज़ को प्रूव करने के लिए डॉक्यूमेंट हैं और आप नॉन क्रीमी लेयर में आते हैं, यानी आपके माता-पिता की जो या आपके परिवार की आय आठ लाख रुपए हर साल से कम है, आठ लाख रुपए एक साल का है ये, एक साल में अगर आपके माता-पिता या आपका पूरा परिवार आठ लाख रुपए से कम कमाता है तो आप यहाँ पर यस कर सकते हैं, लेकिन आपके पास संबंधित डॉक्यूमेंट होना ज़रूरी है और आप ओबीसी कैटेगरी से होने ज़रूरी हैं। और अगर आप इस कैटेगरी में नहीं आते हैं तो आप यहाँ पर नो कर सकते हैं। अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।